जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आप सभी को सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की ढेरों शुभकामनाएँ। ईश्वर करे आपको आपकी एकादशी का संपूर्ण फल प्राप्त हो और आपका एकादशी का व्रत निर्विघ्न बिना किसी बाधा के पूरा हो। इसी शुभकामना को ध्यान में रखते हुए आइए आज हम श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की पुण्य फल देने वाली व्रत कथाएँ सुनते हैं। बोलिए विष्णु भगवान की जय, माता लक्ष्मी की जय, एकादशी माता की जय, तुलसी माता की जय। आइए अब हम सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा सुनते हैं। धर्मराज युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण से बोले कि हे ईश्वर, अब आप मुझे सावन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी की कथा सुनाइए। इस एकादशी का नाम तथा इसकी विधि भी बताइए। तब मधुसूदन भगवान युधिष्ठिर से बोले कि हे राजन, अब आप शांति पूर्वक श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी की कथा सुनो। इस कथा के श्रवण मात्र से ही वाजपेयी यज्ञ का फल मिल जाता है। हे राजन, तुम पुत्रदा एकादशी की कथा को विस्तार से सुनो। द्वापर युग के प्रारंभ में महिष्मती नाम की नगरी में महीजीत सिंह नाम का एक राजा था। उस राजा के विवाह के कई बरस बीत जाने के बाद भी उसे संतान सुख प्राप्त नहीं हुआ, तो वह सदैव चिंताग्रस्त रहता था। उसे राज्य दुखदाई प्रतीत होता था, क्योंकि पुत्र बिना इस लोक और परलोक दोनों में ही सुख नहीं मिलता। राजा ने पुत्र की प्राप्ति के लिए पुत्रेष्टि यज्ञ किया, परंतु सब निष्फल रहा। जब वह राजा वृद्धावस्था को प्राप्त होने लगा तो उसकी चिंता और भी बढ़ गई। एक दिन उस राजा ने प्रजा को संबोधित करते हुए कहा कि हे प्रजाजनों, हे महानुभावों, मैंने न तो अपने जीवन में कोई पाप किया और न ही अन्याय पूर्वक प्रजा से धन एकत्र किया है, न मैंने कभी किसी देवता ब्राह्मण का धन छीना है और न ही किसी की धरोहर हड़प करी है। मैंने प्रजा का पालन सदैव पुत्र की तरह किया है। मैंने अपराधियों को पुत्र और बांधुओं की तरह ही दंड दिया है। मैंने कभी किसी से कोई राग द्वेष नहीं किया, सबको समान माना है।
इस प्रकार धर्म युक्त राज्य करने पर भी मैं महान दुख भोग रहा हूँ। मुझे एक पुत्र का सुख भी प्राप्त नहीं हुआ। इसका क्या कारण है, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तब राजा की बात सुनकर पूरी प्रजा और मंत्रीगण भी बहुत दुखी हुए। तब एक दिन राजा के दुख का निवारण करने के लिए सभी मंत्रीगणों ने अपना घर बार छोड़ दिया और वन वन जाकर बड़े बड़े मुनियों, साधुओं और ऋषियों के पास राजा के दुख का निवारण पूछने लगे। तब वे एक स्थान से दूसरे स्थान पर विचरण कर रहे थे। तब एक बार वे भटकते भटकते लोमेश ऋषि के आश्रम में पहुँचे। उस स्थान पर वयोवृद्ध और धर्म के ज्ञाता, शास्त्रों के प्रणेता लोमेश ऋषि को देखकर उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई। वे सभी उनके आश्रम में गए और उन्हें प्रणाम करके उनके सम्मुख बैठकर उनकी स्तुति करने लगे और बोले कि हे देव, हमारे अहो भाग्य हैं जो आज हमें आपके दर्शन हुए। इस पर लोमेश ऋषि बोले कि हे ब्राह्मणों, आप लोगों की विनय और आपके सद्व्यवहार से मैं अत्यंत प्रसन्न हुआ। अब आप मुझे मेरे आश्रम में आने का कारण बताओ। मैं आपके दुख को अपनी शक्ति के अनुसार अवश्य दूर करूँगा, क्योंकि हमारा शरीर तो बना ही परोपकार के लिए है। लोमेश ऋषि के वचन सुनकर सभी मंत्रीगण बोले, हे महर्षि, आप तो अंतर्यामी हैं, आप तो ब्रह्मा के सदृश हैं, आप हमारे दुख से कैसे अनजान हो सकते हैं? हे मुनिवर, हम महिष्मती नाम की नगरी के प्रजाजन हैं। हमारे राजा का नाम महीजीत सिंह है। हमारे राजा बड़े ही धार्मिक प्रवृत्ति के हैं। वे अपनी प्रजा का पालन पुत्र की तरह धर्म अनुसार ही करते हैं। उन्होंने अपने जीवन काल में कोई पाप कर्म नहीं किया, फिर भी वे संतानहीन हैं। इससे वे अत्यंत दुखी रहते हैं। हम लोग ऐसे राजा की प्रजा हैं। प्रजा का कर्तव्य है कि राजा के सुख को सुख माने और दुख को दुख माने। हमको उनके पुत्रहीन होने का बड़ा दुख है। अब जब से हमने आपके दर्शन किए हैं, हमें पूर्ण विश्वास हो गया है कि हमारा यह कष्ट आप अवश्य दूर करेंगे। अतः अब आप हमको, हमारे राजा को पुत्र प्राप्ति का कोई उपाय बताइए। इस पर लोमेश ऋषि ने एक क्षण के लिए नेत्र बंद किए और राजा के पूर्व जन्मों का विचार करने लगे और बोले, कि हे महानुभावों, यह राजा पिछले जन्म में अत्यंत ही निर्धन था, बुरे कर्म किया करता था, अपनी आजीविका के लिए एक गांव से दूसरे गांव में घूमा करता था। तब एक बार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन दो दिन तक इसे भूखा प्यासा रहना पड़ा। दोपहर के समय यह एक नदी के किनारे पानी पीने गया। वहां उस समय ब्याई हुई प्यासी गाय जल पी रही थी। तब इस राजा ने उस प्यासी गाय को हटाकर खुद जल पीने लगा। हे मंत्री गणों, तुम्हारा वह राजा इसी पाप का दंड भोग रहा है। लेकिन एकादशी के दिन अनायास भूखे प्यासे रहने से उनका निर्जला उपवास हुआ था। उसी पुण्य के प्रताप से वह इस जन्म में राजा बना। परंतु ब्याई हुई प्यासी गाय को जल पीते हुए हटाकर पानी पीने के कारण वह इस जन्म में पुत्र के वियोग का दुख भोग रहा है। यह सुनकर सभी मंत्रीगण बोले कि हे महर्षि जी, शास्त्रों में लिखा हुआ है कि पुण्य से पाप नष्ट हो जाते हैं, इसलिए कृपया करके आप हमारे राजा के पूर्व जन्म के पापों को धोने का कोई उपाय बताइए, क्योंकि इस पाप के क्षय होने से हमारे राजा को पुत्र रत्न की प्राप्ति अवश्य होगी। अब हमें यह पूर्ण विश्वास हो गया है। मंत्रीगणों के वचन सुनकर लोमेश ऋषि बोले कि हे मंत्रीगणों, तुम्हारे भाग्य से श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी आने वाली है। तुम सब राजा रानी के साथ श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी का व्रत करो, रात्रि जागरण करो, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करो और द्वादशी के दिन उस व्रत का पुण्य फल राजा रानी को संकल्प भरकर प्रदान कर दो। इससे तुम्हारे राजा रानी को पुत्र रत्न की प्राप्ति अवश्य होगी। जब मंत्रियों ने यह सुना तो उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई। उन्होंने लोमेश ऋषि से पुत्रदा एकादशी की पूरी विधि जानी और उन्हें प्रणाम करके वे वापस अपने नगर में लौट आए। महल में जाकर उन्होंने राजा रानी को पुत्र देने वाले व्रत का समाचार सुनाया। इससे राजा रानी को बड़ी प्रसन्नता प्राप्त हुई। कुछ दिनों के बाद जब सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी आई तो राजा रानी के साथ सभी मंत्रियों और प्रजाजनों ने एकादशी का निर्जला उपवास किया। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी और तुलसी जी का पूजन किया, रात्रि जागरण किया।
फिर दूसरे दिन द्वादशी के दिन ब्राह्मणों के सामने पूरी प्रजा ने और मंत्री गणों ने अपनी पुत्रदा एकादशी का पुण्यफल राजा रानी को संकल्प भर कर छोड़ दिया। उस पुण्य के प्रभाव से तीन महीने के बाद ही रानी को गर्भ ठहर गया और नवे महीने में रानी को एक तेजस्वी सुंदर पुत्र पैदा हुआ। भगवान कृष्ण युधिष्ठिर से आगे बोले कि हे राजन, इसलिए इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी पड़ा। जो मनुष्य पुत्र प्राप्ति के लिए इस एकादशी का व्रत करता है तो उसे पुत्र रत्न की प्राप्ति अवश्य होती है। इस व्रत के प्रभाव से इस लोक में सुख और परलोक में स्वर्ग मिलता है। पाप करते समय मनुष्य नहीं सोचता कि वह क्या कर रहा है, किंतु शास्त्रों में लिखा हुआ है कि व्यक्ति का छोटे से छोटा पाप भी उसे महान कष्ट भोगने को विवश कर देता है। अतः मनुष्य को पाप से डरना चाहिए, क्योंकि पाप नामक यह राक्षस जन्म जन्मांतर तक उसका पीछा नहीं छोड़ता। व्यक्ति को चाहिए कि सत्यव्रत का पालन करते हुए ईश्वर के प्रति पूरी निष्ठा रखे। यह बात सदैव याद रखे कि किसी के दिल को दुखाने से बड़ा दुनिया में और कोई दूसरा पाप हो ही नहीं सकता। आइए अब हम पुत्रदा एकादशी की दूसरी कहानी सुनते हैं।
एक बार चंदरपुर नगर में एक संत महात्मा जी की टोली प्रवचन दे रही थी। उस नगर के सभी लोग महात्मा जी के प्रवचन सुनने के लिए पहुंचे। तब उस नगर की एक शूद्र जाति की महिला संतो भी प्रवचन सुनने पहुंची। वहां पांडाल में सभी तरह के लोग बैठे थे, जिनमें अमीर गरीब सभी थे। संतो क्योंकि शूद्र जाति की थी तो वह पांडाल में सबसे पीछे एक कोने में जाकर बैठ गई और महात्मा जी के प्रवचन सुनने लगी। महात्मा जी ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी हैसियत के अनुसार जप, तप, दान, व्रत, उपवास करने चाहिए ताकि बुरे कर्मों को कम किया जा सके, क्योंकि सांसारिक प्राणी अपने जीवन में थोड़ा बहुत पाप कर्म तो करते ही हैं। कुछ लोग ज्यादा करते हैं तो कुछ लोग कम करते हैं, लेकिन इन बुरे कर्मों से कोई अछूता नहीं रहता कि एक पीपा घी का यज्ञ में आहुति देने पर एक इंच बरसात होती है। प्रत्येक मनुष्य को चार काम स्वयं ही करने पड़ते हैं, उस काम को अन्य कोई नहीं कर सकता। जैसे पेट भरने के लिए खाना मनुष्य स्वयं ही खाएगा, अन्य से खाने को अगर वह कहे तो उसका पेट नहीं भरेगा। दूसरा विवाह वह भी इंसान खुद ही करता है, क्योंकि खुद के बदले किसी और को विवाह के लिए बैठाता है तो उसका विवाह थोड़ी होगा। विवाह तो उसका होगा जो फेरों में बैठेगा।
तीसरा है व्रत, उपवास और दान पुण्य और प्रभु भक्ति। यह भी इंसान अगर खुद करेगा तो ही इसका फल मिलेगा। चौथा है मृत्यु। यह भी जिसकी मौत आएगी वही मरेगा, कोई दूसरा उसके बदले में नहीं मर सकता। संत इसी तरह के अच्छे अच्छी ज्ञानवर्धक बातें प्रवचन में सुना रहे थे। संत महात्मा ने आगे कहा कि यहाँ पांडाल में अनेक धनी लोग बैठे हैं, उन्हें अपने जीवन काल में एक यज्ञ जरूर करवाना चाहिए, क्योंकि यज्ञ करवाने से पितृ खुश होते हैं। पितृ खुश होते हैं तो उस व्यक्ति की संतति, समृद्धि सब बढ़ने लग जाती है। उस व्यक्ति पर पितृलोक से उसके पितर फूलों की बरसात करते हैं। वहां पांडाल में बैठी गरीब संतों बड़े ही ध्यान से महात्मा जी के प्रवचन सुन रही थी। तब उसने मन ही मन सोचा कि मैं भी एक यज्ञ करूं, लेकिन मेरे पास तो धन ही नहीं है। तब जब प्रवचन खत्म हो गया, नगर के सभी लोग अपने अपने घरों में चले गए, लेकिन संतों पांडाल में अभी भी बैठी थी। तब संत महात्मा अपने शिष्यों के साथ पांडाल से बाहर जाने लगे तो उन्हें कोने में संतों बैठी हुई दिखाई दी। महात्मा जी खुद चलकर संतों के पास आए और बोले कि हे कल्याणी, शाम ढल गई है, रात्रि होने वाली है, प्रवचन समाप्त हो चुका है, तुम्हें भी घर जाना चाहिए। तब संतों महात्मा जी को प्रणाम करते हुए बोली कि महात्मा जी, आपने अभी प्रवचन में कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन काल में एक यज्ञ अवश्य करवाना चाहिए, लेकिन महात्मा जी मैं तो बहुत गरीब हूँ, मेरे पास तो धन ही नहीं, फिर भला मेरे जैसे गरीब लोग कैसे यज्ञ कर सकते हैं। तब महात्मा जी मुस्कुराते हुए बोले कि हे पुत्री, तुम्हारे पास जो है तुम वही करो, तुम्हें उसी का पुण्य मिल जाएगा। हे पुत्री, तुम श्रम दान करो, तुम्हारा यह श्रम दान तुम्हें किसी यज्ञ जितना फल देगा। तब गरीब संतों बोले कि महात्मा जी, आप मुझे अच्छे से समझाइए ताकि मेरे समझ में आ सके। तब महात्मा जी मुस्कुराते हुए बोले कि हे पुत्री, श्रमदान का मतलब है तुम किसी आश्रम में जाकर अपनी सेवाएं दो, गायों की सेवा करो, तुम्हें यही यज्ञ जितना फल देगा। उसके बाद संतों ने महात्मा जी को प्रणाम किया और खुद की झोपड़ी पर आ गई। पूरी रात वह यही सोचती रही कि मुझे क्या करना चाहिए। तब उसे ध्यान आया कि उन्हीं के नगर में एक आश्रम है। उसने निश्चय किया कि मैं अब रोज आश्रम में जाकर अपनी सेवाएं दूंगी। दूसरे दिन वह आश्रम में पहुंची। उसने आश्रम के बाहर से देखा तो वहां बहुत से अमीर लोग आ और जा रहे थे, तो उसकी हिम्मत नहीं हुई आश्रम में जाने की। फिर वह मनी मन सोचने लगी कि मैं रात्रि में आकर पूरे आश्रम की साफ सफाई कर दूंगी।
उसके बाद वह वापस घर आ गई। अर्धरात्रि में संतो चुपचाप आश्रम में गई। उसने पूरे आश्रम की साफ सफाई कर दी, सुंदर सुंदर मांडने मांड दिए, गाय भैंस के बाड़े की सफाई कर दी, गोबर पोटे उठा दिए, उपले बना दिए और सूखी लकड़ियों का एक जगह ढेर लगा दिया और वापस अपनी झोपड़ी में आ गई। दूसरे दिन आश्रम के गुरुजी ने उठकर देखा तो आश्रम में साफ सफाई हो रखी थी, सुंदर सुंदर मांडने मंडे हुए थे, गाय भैंस के बाड़े की भी सफाई हो रही थी, गोबर के उपले बने हुए थे, लकड़ियों का ढेर लगा हुआ था। गुरुजी ने आश्रम में सबसे पूछा कि यह सारा काम किसने और कब किया, लेकिन सभी आश्रम वासियों ने मना कर दिया। तब गुरुजी ने मन ही मन सोचा कि कोई भक्त तो होगा जो यह काम कर रहा है, मुझे देखना पड़ेगा। तब अर्धरात्रि को वापस से संतो आई और साफ सफाई करने लगी। दूसरे दिन फिर से गुरुजी ने आश्रम और बाड़े की साफ सफाई देखी तो गुरुजी ने निश्चय किया कि आज रात्रि को मैं खुद पता करूंगा कि यह काम कौन कर रहा है। तीसरी रात्रि को गुरुजी सोए ही नहीं, जागते रहे। लेकिन जैसे ही संतों के आने का समय हुआ, गुरुजी को गहरी नींद आ गई। चौथे दिन गुरुजी माला का जाप करने के लिए बैठ गए और सोचने लगे कि आज तो मैं सोऊंगा ही नहीं, आज तो मुझे जागकर देखना ही है कि यह कार्य कौन कर रहा है। कि तभी झाड़ू की आवाज सुनकर गुरुजी बाहर आए और संतों से बोले कि हे कल्याणी, तुम कौन हो और तुम क्यों अर्धरात्रि में यहाँ साफ सफाई करने आती हो? तब संतों ने गुरुजी को प्रणाम किया और बोली कि हे महाराज, मेरा नाम संतो है, मैं शूद्र जाति की विधवा महिला हूँ। अगर मैं यहाँ दिन में आती तो कोई भी मुझे आश्रम में आने नहीं देता। महाराज, एक बार हमारे नगर में एक संत महात्मा जी प्रवचन दे रहे थे। वो अपने प्रवचन में कह रहे थे कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन काल में एक यज्ञ करना चाहिए ताकि पुण्य की प्राप्ति हो और दुखों का नाश हो। तब मैंने उन संत महात्मा से पूछा था कि मेरे पास तो धन ही नहीं है, मैं कैसे यज्ञ कर पाऊंगी? तो उन्होंने मुझे श्रमदान करने को कहा। अब मैं रोज अर्धरात्रि में आपके आश्रम में श्रमदान करने आती हूँ। तब आश्रम के गुरुजी ने संतों से कहा कि हे कल्याणी, तुम्हारे संत महात्मा ने प्रवचन में जो कुछ भी कहा वह सत्य कहा है, लेकिन हे कल्याणी, तुम रोज अर्धरात्रि में आश्रम में आओगी और नगर वासियों ने तुम्हें यहाँ रात्रि में आते हुए देख लिया तो तुम्हारी ही नहीं मेरी भी इज्जत धूमिल हो जाएगी। तब संतो बोले कि हे गुरुजी, अब मैं क्या करूं? धन मेरे पास है नहीं, श्रमदान मैं कर नहीं पाऊंगी, तो मुझे यज्ञ का फल कैसे मिलेगा?
तो आश्रम के गुरुजी मुस्कुराते हुए बोले कि हे कल्याणी, तुम तो बड़ी ही भोली हो। तुम निस्वार्थ भाव से विष्णु भगवान की पूजा करो। कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की दोनों एकादशी का उपवास करो। माघ मास का स्नान करो और व्रत करो। व्रत करने के बाद इनका उद्यापन कर दो और जो गुरु मंत्र मैं तुम्हें देता हूँ उसका सवा लाख बार जाप करो। जब तुम यह पूरा कर लोगी तो तुम्हें यज्ञ करवाने जितना फल मिल जाएगा। उसके बाद संतों ने गुरु मंत्र लिया और गुरुजी को प्रणाम करके घर आ गई। अब वह वही करने लगी जो आश्रम के गुरुजी ने कहा था। वह विष्णु भगवान का पूजन करने लगी। कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी का उपवास करने लगी, माघ मास का स्नान करने लगी और गुरु मंत्र का जाप करने लगी। लगातार तीन साल तक उपवास करने के बाद उसने व्रत का उद्यापन कर दिया। नियत समय से पहले ही उसने सवा लाख गुरु मंत्र का जाप कर लिया। तब एक रात्रि को संतों मन ही मन सोचने लगी कि मैंने गुरु की बताई विधि से पूजा, व्रत व मंत्रों का जाप तो कर लिया, क्या मुझे यज्ञ करवाने जितना फल मिला? अब मैं इनका कैसे पता करूं? इस तरह कई दिन बीत गए। तब एक दिन की बात है, उस नगर के राजा का इकलौता पुत्र बीमार पड़ गया। सभी डॉक्टर, वेद, नीम, हकीम डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। तब एक मंत्री के कहने पर राजा ने काशी के एक महान पंडित को बुलाकर अपने बेटे की जन्मपत्री दिखाई और पूछा कि हे पंडित जी महाराज, मेरा पुत्र कब और कैसे ठीक होगा? काशी पंडित ने राजा के पुत्र की जन्मपत्री देखी, फिर कुछ देर सोच विचार करने के बाद कहा कि हे महाराज, अगर आपके या आपके परिवार में किसी ने व्रत, उपवास और दान पुण्य किए हों, छब्बीस एकादशी के व्रत किए हों, गरीबों को अन्न, वस्त्र, रुपया का दान दिया हो, ब्राह्मण की कन्याओं के फेरे पटकवाए हों, भागवत रामायण करवाई हो, नगर में कुएं, तालाब, बावड़ी, धर्मशाला, अनाथ आश्रम खुलवाए हों, यज्ञ हवन किए हों, कार्तिक वैशाख माघ मास के स्नान किए हों, अगर इनमें से कोई भी एक कार्य किया हो और वह इसका पुण्य आपके पुत्र को सौंप दे तो इसकी उम्र लंबी हो सकती है। तब राजा ने कहा कि हे पंडित जी महाराज, मैं धन का लोभी मोह माया के जाल में ही फंसा रहा। मेरे और मेरे परिवार में से किसी ने भी इनमें से कोई कार्य नहीं किया। तब पंडित जी कुछ देर सोचने के बाद बोले कि हे महाराज, तब तो एक अंतिम उपाय है। अगर आपके नगर में किसी ने इनमें से कोई एक भी कार्य किया हो, अगर वह अपने किए हुए अच्छे कार्यों का पुण्यफल आपके पुत्र को संकल्प भर कर सौंप दे तो आपका पुत्र बच सकता है। तब राजा ने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि जिसने भी पंडित जी द्वारा बताए गए कार्यों में से एक भी कार्य किया हो, अगर वह अपना पुण्य मेरे मरते हुए पुत्र को सौंप दे और उससे अगर मेरा पुत्र स्वस्थ हो गया तो मैं उसे मुंह मांगा इनाम दूंगा। तब पूरी नगरी में कोई नहीं निकला, मात्र संतो ही एक ऐसी महिला थी जिसने पूरी श्रद्धा भाव से विष्णु भगवान की पूजा करी, एकादशी के उपवास करे। जब संतों ने राजा की मुनादी सुनी तो उसने मन ही मन सोचा कि मुझे महल में जाना चाहिए और अपने यज्ञ का पुण्य राजा के पुत्र को सौंप देना चाहिए। इससे मुझे मालूम भी चल जाएगा कि मुझे गुरु के बताए तरीके से पूजा और व्रत जाप करने से यज्ञ करवाने जितना फल मिला भी है या नहीं, और राजा के पुत्र की जान भी बच जाएगी और मेरी परीक्षा भी हो जाएगी। दूसरे दिन संतो सुबह जल्दी उठी, नहा धोकर पूजा करके नगर के राजा के महल में पहुंच गई। उसे देखकर पहरेदार उसे डांटने लगे कि अरे ओ भाग यहाँ से, तेरे महल में आने से महल अपवित्र हो जाएगा। तब संतों ने कहा कि अरे भाई, मैं तो अपने यज्ञ का पुण्य राजा के पुत्र को सौंपने आई हूँ। पहरेदारों ने कहा कि यहीं बैठ जा, अभी गांव में से और भी लोग आएंगे, तब सभी को एक साथ भीतर लेकर जाऊंगा। सुबह से दोपहर हो गई, गांव में से संतों के अलावा और कोई नहीं आया। तब राज दरबार सजाया गया। राजा रानी मंत्री संतरी प्रजा के गणमान्य लोग एकत्रित हुए। संतों को राज दरबार में बुलाया गया। संतों को देखकर सभी पहरेदार मंत्री संतरी प्रजा जन हंसने लगे कि यह शूद्र जाति की महिला ने क्या यज्ञ किया होगा। तब राजा रानी ने संतों से पूछा कि हे कल्याणी, तुमने कौन सा यज्ञ किया है? तब संतो हाथ जोड़कर बोली कि हे महाराज, मुझे मेरे गुरुजी ने जो भी करने को कहा मैंने वही किया। अगर उसका पुण्य आपके पुत्र को सौंपने से उसकी जान बच सकती है तो मेरी भी परीक्षा हो जाएगी कि गुरुजी के बताए तरीके से चलने से मुझे यज्ञ करवाने जितना फल मिला भी है या नहीं। तब राजा रानी मंत्री संतरी प्रजा के लोग राजा के पुत्र के कक्ष में पहुंचे। तब संतों ने पूरे विश्वास के साथ हाथ में जल, कुशा और तिल लेकर संकल्प भरा और मन ही मन बोली कि हे ईश्वर, अगर मेरे किए हुए व्रत पूजा मंत्र जाप का फल कोटि यज्ञ करवाने जितना हो तो मैं अपने 500 यज्ञों का पुण्य राजा के पुत्र को सौंपना चाहती हूँ और 500 यज्ञों का पुण्य अपने परलोक के लिए संचित रखना चाहती हूँ। ऐसा संकल्प भर कर उसने जल छोड़ दिया। जैसे ही जल छोड़ा तो राजा का पुत्र आंखें मलता हुआ, अंगड़ाई लेता हुआ उठकर खड़ा हो गया वहां खड़े राजा रानी, मंत्री संतरी, प्रजा के गणमान्य लोग आश्चर्यचकित रह गए। राजा रानी संतों के चरणों में गिर पड़े और बोले कि हे कल्याणी, तुम बताओ अब तुम्हें क्या चाहिए? हीरे मोती सोने चांदी तुम्हारे वजन जितने तोल कर दे दूं, जमीन जायदाद तुम्हारे नाम कर दूं, तुम्हें एक सहस्त्र गायें दान में दे दूं। हे देवी बताओ तुम्हें क्या चाहिए? अभी राजा रानी की बात खत्म ही हुई थी कि तभी संतों को लेने देवलोक से पुष्पक विमान लेकर देवदूत आ गए। तभी संतों ने अपनी पुरानी देह त्याग कर एक दिव्य देह धारण करके कीमती अलौकिक वस्त्र और आभूषणों से सुसज्जित होकर सभी से पूजनीय वंदनीय होकर देव विमान में बैठकर बैकुंठ में चिरकाल तक आनंद सुख भोगने के लिए चली गई। जब संतों देव विमान में बैठकर जा रही थी तो उसे प्रवचन देने वाले संत महात्मा ने देखा, आश्रम में से गुरुजी ने देखा। संत महात्मा और गुरुजी दोनों के हाथ जुड़ गए। हे विष्णु भगवान, जैसा फल आपने संतों को दिया वैसे हमें भी देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। एक बार महादेव जी और पार्वती जी हरिद्वार में भ्रमण कर रहे थे। तब माता पार्वती जी ने देखा कि हजारों स्त्री पुरुष गंगा में स्नान कर रहे हैं, हर हर गंगे हर हर गंगे का नारा लगा रहे हैं। तब माता पार्वती जी ने महादेव जी से कहा कि हे देव, हे देव, ये सभी लोग गंगा स्नान करने आते हैं, इनके तो सबके पाप धुल जाते होंगे। तब महादेव जी बोले कि हे पार्वती, यह गंगा तो पाप नाशिनी तीर्थ स्थान है, यहाँ तो बड़े से बड़े लोगों के पाप धुल जाते हैं, लेकिन ये सभी लोग पाप नाशिनी गंगा स्नान ही नहीं कर रहे, इसलिए इनके किसी के भी पाप नहीं धुल रहे। तब माता पार्वती जी ने कहा कि हे देव, सब लोग डुबकी पर डुबकी लगा लगा कर स्नान कर रहे हैं, इनका पूरा शरीर गीला है, यह नाक बंद करके गंगा मैया में डुबकी पर डुबकी लगा रहे हैं, क्या फिर भी ये गंगा स्नान नहीं कर रहे? क्या इसे गंगा स्नान करना नहीं कहते? महादेव जी बोले कि हे कल्याणी, यह सभी लोग मात्र डुबकी ही लगा रहे हैं, परंतु ये गंगा स्नान नहीं कर रहे। मैं तुम्हें इसका पूरा सार कल बताऊंगा। दूसरे दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी। तब महादेव जी ने माता पार्वती जी के कान में कुछ कहा और कहा कि जैसा मैं कहता हूँ तुम वैसा ही करना, तुम्हारे कल वाले प्रश्न का उत्तर तुम्हें आज मिल जाएगा। तब महादेव जी और माता पार्वती जी ने वृद्ध दंपति का वेश बनाया। महादेव जी और पार्वती जी चल रहे थे कि तभी महादेव जी खुद जानबूझकर एक गड्ढे में गिर गए। तब महादेव जी के कहे अनुसार पार्वती जी सभी राहगीरों से मदद मांगने लगी कि कोई मेरे पति को गड्ढे से बाहर निकाल दो, मेरे पति गड्ढे में गिर गए हैं। माता पार्वती जी इस तरह करुण रुदन करने लगी। तब जो भी राहगीर महादेव जी को गड्ढे में से निकालने आता तो बुढ़िया वेश में माता पार्वती जी उनसे कहती कि देखो, मेरे पति को तुम गड्ढे में से बाहर तभी निकालना जब तुम्हें यह ज्ञात हो कि तुम पवित्र हो। तुमने अपने पूरे जीवन काल में कोई पाप नहीं किया, कभी झूठ नहीं बोला, न कभी चोरी चकारी करी, तभी तुम मेरे पति को गड्ढे में से बाहर निकालना, क्योंकि मेरे पति निष्पाप हैं। इन्होंने पूरे जीवन में कोई पाप कर्म नहीं किया। अगर तुमने मेरे पति को गड्ढे में से निकालने के लिए इन्हें हाथ लगाया तो तुम जलकर भस्म हो जाओगे। तब जो भी व्यक्ति उन्हें बचाने आता तो माता पार्वती जी की बात सुनकर चला जाता। तो वे कहते कि एक तो हम तुम्हारे पति को बचाने आए हैं, जब हम ही मर जाएंगे तो हम तुम्हारे पति को क्यों बचाएं। इस तरह कई स्त्री पुरुष बचाने आए, लेकिन भस्म होने की बात सुनते ही वे चले जाते और कहते कि अरे, अगर हम ही भस्म हो जाएंगे तो हम क्यों तुम्हारे पति को बचाएं। इस तरह सुबह से दोपहर और दोपहर से शाम हो गई। किसी ने भी वृद्ध वेश में महादेव जी को गड्ढे में से बाहर नहीं निकाला कि तभी एक बहुत बुढ़ा ब्राह्मण उधर से आया, जो अभी अभी गंगा स्नान करके आया था। वह जैसे ही हर हर गंगे हर हर गंगे की स्तुति करता हुआ उधर से निकला तो उसने वृद्ध को गड्ढे में गिरा हुआ देखा तो वह बचाने के लिए आ गया। माता पार्वती जी जो बुढ़िया के वेश में थी, उन्होंने उस ब्राह्मण को भी वही कहा। तब वह ब्राह्मण बोला कि हे देवी, मैं अभी अभी गंगा स्नान करके आ रहा हूँ। तुम्हें क्यों लगता है कि फिर भी मेरे अंदर पाप शेष रह गए हैं? क्या माता गंगा पवित्र नहीं? क्या माता गंगा पाप धोने में समर्थ नहीं? हे कल्याणी, मैं अभी तुम्हारे पति को गड्ढे में से बाहर निकाल दूंगा। ऐसा कहते ही उस ब्राह्मण ने लपक कर वृद्ध ब्राह्मण रूप में महादेव जी को गड्ढे से बाहर निकाल दिया। तभी भगवान महादेव और माता पार्वती जी ने उस वृद्ध ब्राह्मण को साक्षात दर्शन दिए। इसलिए जो विश्वास और सच्ची श्रद्धा से गंगा स्नान करता है उसी के पाप माता गंगा धोती है, और जो अविश्वास करके गंगा स्नान करता है माता गंगा भी उसके पाप नहीं धोती। आइए अब हम गणेश जी की कहानी सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई थी। वह हर बुधवार का व्रत करती थी। वो अपना गुजर बसर फूलों की माला बनाकर बेचती थी। उसी से उसका घर चलता था। उसने झोपड़ी के पास खाली जमीन में तरह तरह के फूल उगा रखे थे, जिनमें मोगरे, हजारे, चमेली, गुलाब, कनेर आदि फूल थे। उन्हीं फूलों की माला बनाती और मंदिर के बाहर फूलों की माला बनाकर के बेचती थी।
बुधवार के व्रत में वह एक बहुत सुंदर फूलों की माला बना करके भगवान गणेश जी को पहनाती, हरी हरी दुर्वा चढ़ाती, घी का दीपक जलाती और एक समय व्रत करती थी। तब एक दिन की बात है, उसका बुधवार का व्रत था। वह गणेश जी के लिए फूलों की माला बना करके लेकर गई। उसने गणेश जी को फूलों की माला पहनाई, हरी हरी दुर्वा चढ़ाई, चार बेसन के लड्डू चढ़ाए, घी का दीपक जलाया, आरती करी। तभी भगवान की माला में से एक फूल बुढ़िया की थाली में गिर गया। बुढ़िया ने उस ओर ध्यान नहीं दिया। बुढ़िया माई घर आई और उस फूल को अपनी फुलवारी वाले आंगन में डाल दिया। थोड़े ही दिनों में उस फूल से वहां एक फूलों का पेड़ उगाया। बुढ़िया का ध्यान उस पेड़ पर उगे फूलों पर गया ही नहीं, लेकिन उसके पड़ोसी का ध्यान चला गया। उस पेड़ पर रोज दो फूल सोने के उगते थे, जिसे रोज पड़ोसी बुढ़िया के उठने से पहले ही तोड़ लेता था। तब एक दिन गणेश भगवान ने सोचा कि बुढ़िया को मैंने सोने के फूल वाला पेड़ दिया, लेकिन बुढ़िया का तो सोने के फूलों पर ध्यान ही नहीं है। रोज पड़ोसी ही सोने के फूलों को तोड़ कर ले जाता है। जब एक दिन बुढ़िया माई फूल तोड़ रही थी तो भगवान ने दोनों सोने के फूल उसकी झोली में गिरा दिए। उस दिन बुढ़िया का ध्यान उस पेड़ पर चला गया। अब बुढ़िया माई रोज खुद सोने के फूल तोड़ने लगी। इससे पड़ोसी को फूल मिलने बंद हो गए तो पड़ोसी जल भुन गया। उसने सोने के फूल वाले पेड़ की बात नगर के राजा को बता दी। राजा ने सोने के फूल देने वाले पेड़ को बुढ़िया के आंगन में से उखड़वाकर खुद के राजमहल में लगवा लिया। बुढ़िया कुछ नहीं बोली। राजा का आदेश सिर माथे पर होता है, लेकिन सोने के फूल देने वाले पेड़ में से कांटे उगाए। तब एक दिन वही कांटा रानी के पांव में लग गया। रानी ने राजा से कहा कि महाराज, आपने राजमहल के बगीचे में कैसा पेड़ लगवाया है? उसमें तो कांटे उग रहे हैं और वही कांटा मेरे पांव में चुभ गया है। अब आप किसी वेद को बुलवाइए। राजा को महान आश्चर्य हुआ कि सोने के फूल देने वाले पेड़ में कांटे क्यों उगाए। राजा ने उसी समय वेद को बुलवाया, लेकिन वेद ने कांटा निकालने में असमर्थता जताई। तब राजा ने बड़े बड़े नीम हकीम डॉक्टरों को बुलवाया, लेकिन सबने मना कर दिया। तब राजा ने बुढ़िया को बुलवाया और पूछा कि अरे बुढ़िया, जब यह पेड़ तेरे आंगन में था तो सोने का फूल देता था, लेकिन मेरे राजमहल के बगीचे में लगाते ही इसमें कांटे क्यों उगाए? क्या तू जादूगरनी है या कोई टोने टोटके जानती है?
तो बुढ़िया माई राजा से बोली कि हे महाराज, मैं कोई जादूगरनी नहीं, नहीं मैं कोई टोने टोटके जानती हूँ। मैं तो गणेश भगवान की परम भक्त हूँ। मैं हर बुधवार का व्रत करती हूँ। मैं गणेश भगवान की परम भक्त हूँ। यह सब कुछ मेरे गणेश भगवान ने किया है। तब राजा ने कहा कि अरे बुढ़िया माई, तेरे इस पेड़ का कांटा हमारी रानी के पांव में चुभ गया है। कोई भी वेद, नीम, हकीम, डॉक्टर निकालने में असमर्थ है। अब तू ही इस कांटे को निकाल, नहीं तो मैं तुझे फांसी पर चढ़ा दूंगा। ऐसे ही बुढ़िया माई ने रानी के पैर पर हाथ फेरा, उसी समय कांटा निकल गया। रानी एकदम से स्वस्थ हो गई। उसी समय राजा ने वो पेड़ उखड़वा कर वापस बुढ़िया के आंगन में लगवा दिया। बुढ़िया के आंगन में पेड़ लगते ही उसमें वापस से दो सोने के फूल उगने लगे। राजा ने स्वयं भी यह चमत्कार देखा। उसी रात्रि को गणेश भगवान ने राजा को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजा, बुढ़िया के आंगन में सोने का फूल देने वाला पेड़ मैंने ही बुढ़िया को दिया है, वो मेरी परम भक्त है। तब राजा ने बुढ़िया को खूब मान सम्मान दिया और साथ में खूब सारा धन भी दिया और बुढ़िया के पड़ोसी को दंड दिया। उसके बाद राजा ने पूरी नगरी में यह ऐलान करवा दिया कि सभी को बुधवार गणेश जी का व्रत करना चाहिए। उसके बाद स्वयं राजा भी अपनी रानी के साथ हर बुधवार का व्रत करने लगा और गणेश भगवान का पूजन करने लगा। उस व्रत से राजा को दो सुंदर पुत्र पैदा हुए और उसके पूरे राज्य में खुशहाली हो गई और वह इस जीवन का सुख भोग कर मरने के बाद बैकुंठ को प्राप्त हुआ। हे गणेश जी भगवान, जैसे आप बुढ़िया के ऊपर टूटे, बाद में राजा रानी पर खुश हुए, वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुकारा भरने वाले के ऊपर।